तोक्यो उलंबिक में पूर्श ओकी टीम के चीफ डिफेंडर एवं चम्बा जिला के लाल वरुन शर्मा सहीत दमदार प्रदर्शन करने वाले अन्ने खिलाडियों के सम्मान में पुलिस मेदान बारगाह में एक कार्यक्रम का आयोजिन क्या गया कारिक्रम में उपायुक्त डीसी जाना ने बतोर मुख्यत थी शिर्कत की इस तोरान उपायुक्त सहित सभी खिलाडियों ने उलम्पिक में बहतर करने वाले खिलाडियों को बधाई दी इस अभ्यान के तहत युवाओं को वरुन से सीख लेकर खिलों सहित अन्यक्षेतरों में बहतर करने के लिए प्रिरित किया गया जिला में खेलों को बढ़ावा देने के लिए उपायुक्त के साथ चर्चा की गई इस मौके पर जिला उलम्पिक संग चंबा के सयूजक मनुज शर्मा ने कहा कि यूवाओं में खेल भावना बढ़ाने की दिशा में कारे किया जा रहा है इसे और वेहतर धंग से करने की प्रशासन के साथ मिलकर पोशिश की जाएगी उपायुक्त डिसी राना ने प्रशासन के ओर से हर संभव सहायता देनी का आस्वाशन दिया साथी उन्होंने राश्टिस तर्य खिलाडी अक्षे वरनबाल को होकी स्टिक्व बॉल देकर समानित भी किया हमारे जो नेशनल टीम है उसने टोकियो उलम्पिक में कांसे पदक प्रापत किया है और आज हमारी जो महिला टीम थी वो बड़े संघर्ष के बाद जो है वो फोर्स पोजिशन पे आई है रांकि उनका बहुत ही अच्छा प्रदेशन रहा है होकी में लगबग 40 साल के बाद प्रदेश को मेडल मिला है और मुझे लगता है द्वारा से लोगों में होकी के प्रती और रूची और जोश पनप्रा पैदा हो रहा है जो बहुत अच्छी बात है और उसको प्रमोट करने की आवशकता है और इसी कड़ी में आप हम चंबा के जो होकी के टीम है उनके साथ हमने इंट्राक्ट किया और एक सबसे एक और खुशी की बात जो चंबा जिला के लिए है कि हमारा भी एक प्लेयर जो है प्रमोट किया जा सके उनको बढ़ावा दिया जा सके चंबा जिला के जो स्पोर्ट कॉंसिल है उसकी पीछे हमें एक मिटेंग किती जिसमें सारी हमारी स्पोर्ट कांसिल की जो प्रतिनी जी थे उस रामिल थे उनके जो भी सुझाब थे उस पे हम काम कर रहे हैं और उनको जो भी सुविदाओं की आवशेक्ता होगी वो जीना प्रसाशन जो बड़े प्रोएक्टिबली प्रोवाइड करेगा लाइफ टाइम्स टीवी के लिए चम्बा सरीशव महिंद्रू के रिपोर्ट तूमपर